नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे डांस फॉर्म ऑफ स्टेट्स। तो जितनी भी स्टेट्स होती हैं उनकी जो इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म्स होते हैं जो कि एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो आप सबको पता ही होगा कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, हर एक एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। तो आज हमने इस वीडियो में टॉप 25 क्वेश्चन लिए हैं डांस फॉर्म्स के ऊपर। ये सभी रिपीटेड क्वेश्चन होंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जो कि आपके एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है name the popular folk dance of Uttar Pradesh. तो उत्तर प्रदेश जो स्टेट है India की, उसका जो पॉपुलर फोक डांस रहता है वो इनमें से कौन सा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कजरी। तो कजरी जो है ये एक इंपॉर्टेंट फोक डांस रहता है उत्तर प्रदेश स्टेट का। ये चार ऑप्शन जो दिए गए हैं इसमें से एक डांस फॉर्म है उत्तर प्रदेश का जो कि रहेगा कजरी। तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं ये एग्जाम्स में काफी पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in which state of India Luddi dance is performed. तो लुद्दी डांस जो होता है ये भी एक फेमस डांस होता है, तो ये कौन सी स्टेट में परफॉर्म किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पंजाब। तो पंजाब जो स्टेट रहेगी वहां का एक डांस फॉर्म रहता है जो कि रहेगा Luddi dance form. Name the dance which was revived by Vallathol. Vallathol के द्वारा कौन सा डांस है जो कि रिवाइव करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा कथकली। कथकली जो डांस फॉर्म होता है ये रिवाइव करा गया था, दोबारा लाया गया था वोलोथल के द्वारा। तो ये जो क्वेश्चन होता है ये रिपीटेड क्वेश्चन है, एग्जाम्स में काफी बार पूछा जाता है। Ankiya Naat is a dance form of which state. तो अंकिया नाट जो है ये कौन सी स्टेट का एक डांस फॉर्म रहता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा असम। तो असम जो स्टेट है वहां का एक इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहता है अंकिया नाट। काफी सारे डांस फॉर्म होते हैं जो कि एक स्टेट से रिलेटेड होते हैं और कुछ डांस फॉर्म्स ऐसे होते हैं जो कि मल्टीपल स्टेट्स में परफॉर्म करे जाते हैं। जैसे कि हम किसी डांस फॉर्म की बात करें तो वो हो सकता है कि पांच से छह स्टेट में परफॉर्म करा जाता है। तो उसमें जो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं उसके हिसाब से आपका करेक्ट आंसर होगा, या फिर उस डांस फॉर्म का जो ओरिजिन होता है उससे रिलेटेड होता है उसका आंसर। तो ये आपको ध्यान रखना होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Lezim is a dance form of which Indian state. तो लेजिम जो है रिपीटेड क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है। जो भी पीछे RRB का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र जो स्टेट रहेगी वहां का एक इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म होता है लेजिम, या फिर आपको पता होगा लवानी डांस फॉर्म होता है। तो लवानी भी एक डांस फॉर्म होता है महाराष्ट्र स्टेट का। लेजिम जो होता है ये भी एक डांस फॉर्म होता है महाराष्ट्र स्टेट का। दोनों इंपॉर्टेंट रहते हैं, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। Jata Jatin is a is mainly related to which state. तो जाता जतिन जो डांस फॉर्म होता है ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बिहार। नॉर्थ बिहार जो है उसमें मेनली परफॉर्म करा जाता है। कुछ स्पेसिफिक रीजंस होते हैं जहां पे ये काफी फेमस फेस्टिवल रहता है बिहार का। तो जाता जतिन जो रहेगा ये बिहार का एक फेमस फेस्टिवल होता है।
Who has popularised the Indian classical dance abroad? तो इंडियन क्लासिकल डांस फॉर्म्स जो हैं उनको जो पॉपुलर करा गया था किसके द्वारा करा गया है? बाहर, फॉरेन में। तो हमारा आंसर हो जाएगा उदय शंकर। उदय शंकर जो है इनके द्वारा पॉपुलराइज करा गया है इंडियन क्लासिकल डांस फॉर्म्स को अब्रॉड में। Rauf is a dance of which state of India? तो रौफ जो होता है ये भी एक इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म होता है, काफी ज्यादा पूछा जाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर का एक काफी इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म होता है रौफ डांस। तो ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में काफी बार पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Bharatanatyam is the dance form of which state? तो ये आपको पता ही होगा, बेसिक क्वेश्चन है। भरतनाट्यम जो होता है ये कुछ कुछ अलग स्टेट्स के रीजन में भी परफॉर्म करा जाता है, लेकिन यहाँ पे जो आपको बताना है वो मेन स्टेट का नाम बताना है। तो भरतनाट्यम जो होता है ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो तमिलनाडु जो स्टेट रहेगी इंडिया की, वहां का सबसे फेमस डांस फॉर्म होता है, या फिर हम कह सकते हैं कि तमिलनाडु का जो इंपॉर्टेंट फोक डांस होता है वो रहेगा Bharatanatyam. Giddha is a popular folk dance from which state of India? तो गिद्दा जो होता है ये भी आपने सुना होगा, काफी फेमस रहता है और अलग-अलग स्टेट्स में परफॉर्म करा जाता है। तो ये जो डांस फॉर्म रहेगा ये कौन सी स्टेट का पॉपुलर डांस फॉर्म है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पंजाब। तो पंजाब जो स्टेट रहेगी इसके काफी सारे डांस फॉर्म्स होते हैं, सबसे ज्यादा डांस फॉर्म रहते हैं पंजाब स्टेट के और इनको एग्जाम्स में जरूर पूछा जाता है। तो गिद्दा जो रहेगा ये एक पॉपुलर फोक डांस है पंजाब स्टेट का। Domkach is a folk dance form of which state? तो डोमकच जो होता है ये कौन सी स्टेट का एक पॉपुलर फोक डांस होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा झारखंड। तो झारखंड जो स्टेट रहेगी और बिहार, इन दोनों में ही परफॉर्म करा जाता है डोमकच डांस फॉर्म को। तो दोनों स्टेट जो रहेंगी ये इंपॉर्टेंट रहेंगी, दोनों में परफॉर्म करा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Kuchipudi is a dance drama of which of the following state? तो कुचिपुड़ी जो होता है ये कौन सी स्टेट का एक डांस ड्रामा होता है या डांस फॉर्म होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश जो स्टेट रहेगी वहां का एक काफी इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहता है कुचिपुड़ी, और एग्जाम्स में काफी बार पूछा जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहेगा आंध्र प्रदेश का Kuchipudi. The Mohiniyattam dance form was developed in, तो मोहिनीअट्टम जो डांस फॉर्म होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, ये कौन सी स्टेट में डेवलप करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। केरला जो स्टेट है वहां के, वहां पे डेवलप हुआ था मोहिनीअट्टम डांस फॉर्म और ये काफी सारी स्टेट्स में परफॉर्म करा जाता है, लेकिन अगर आपसे ओरिजिन की बात करी जाए तो वो रहेगी Kerala state.
Sattriya is a classical dance form of which state? तो सत्रिया जो है ये कौन सी स्टेट का एक क्लासिकल डांस फॉर्म होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा असम। तो असम जो स्टेट रहेगी वहां का एक क्लासिकल डांस फॉर्म होता है Sattriya dance. With which state is Bhavai dance form associated? तो भवई डांस जो होता है ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। तो राजस्थान जो स्टेट है वहां का एक इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहता है Bhavai dance. Dandiya Raas is mainly related to which state? तो डांडिया रास जो होता है ये सबसे ज्यादा कौन सी स्टेट से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात। तो गुजरात जो स्टेट रहेगी वहां का एक इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहता है दांडिया रास। और अगर इसकी बात करी जाए तो ये राजस्थान में भी परफॉर्म होता है, लेकिन ये जो मेन डांस फॉर्म रहेगा ये रहेगा गुजरात स्टेट का। अगर आपको ऑप्शन में गुजरात नहीं दिया गया तो आपका आंसर होगा राजस्थान, लेकिन अगर आपको गुजरात प्रेजेंट है आपके ऑप्शन में तो आपका आंसर जो होगा वो गुजरात ही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Yakshagana is the dance related to dash state. तो अगर यक्षगाना जो डांस होता है इसकी बात करी जाए तो ये कौन सी स्टेट है जिससे रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। तो कर्नाटका जो स्टेट है वहां का एक इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहता है यक्षगाना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Bhagavata Mela Nataka is mainly related to which place? तो भगवता मेला नाटका जो होता है ये कौन सी प्लेस से रिलेटेड होता है? तो अगर आपको स्टेट मिलेगी तो आपको स्टेट बतानी है, इसकी जो सिटी रहती है वो भी काफी फेमस रहती है। तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो तमिलनाडु में जो जगह रहेगी, जो प्लेस है तंजावुर, वहां पे मेनली परफॉर्म करा जाता है भगावता मेला नाटका को। तो ये इंपॉर्टेंट रहता है, एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो तमिलनाडु में जो तंजावुर जगह है वहां से रिलेटेड होता है ये डांस फॉर्म। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Ottan Thullal and Koodiyattam is related to dash state. तो ओतन थुलाल और कोदियात्तम ये दोनों जो होते हैं ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड होते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। तो केरला जो स्टेट रहेगी India की वहां से रिलेटेड होते हैं, वहां के इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहते हैं ओतन तुलाल और कोदियात्तम। तो दोनों इंपॉर्टेंट रहते हैं और एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। काफी सारे डांस फॉर्म होते हैं जो कि साउथ स्टेट जो रहती हैं उनसे पूछे जाते हैं, काफी फेमस रहते हैं और एग्जाम्स में बार बार रिपीट होते हैं। तो आपको सभी ध्यान रखने हैं, सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, कोई सा भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Dashavatar and Tamasha are related to dash state. तो दशावतार और तमाशा जो होते हैं ये दोनों डांस फॉर्म जो होते हैं कौन सी स्टेट से रिलेटेड होते हैं? तो ये आपका आंसर जरूर पता होगा आपको। तमाशा जो होता है काफी फेमस रहता है, एग्जाम्स में रिपीट भी होता है, तो इससे आपको याद रहेगा कि ये हो जाएगा महाराष्ट्र स्टेट का। महाराष्ट्र जो स्टेट है वहां के इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहते हैं दशावतार और तमाशा।
Kavadi and Karagam are related to which state? तो कवदी और करागम जो डांस फॉर्म होते हैं ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड होते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो तमिलनाडु जो स्टेट है वहां के इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहते हैं कवदी और करागम। काफी सारे डांस फॉर्म्स होते हैं तमिलनाडु स्टेट से जो कि पूछे जाते हैं। Which of the following is the dance related to Andhra Pradesh state? तो इनमें से कौन सा डांस फॉर्म है जो कि आंध्र प्रदेश स्टेट से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बुरा कथा। बुरा कथा जो होता है ये एक डांस फॉर्म होता है जो कि रिलेटेड होता है आंध्र प्रदेश स्टेट से। कीर्तन जो होता है ये भी आंध्र प्रदेश से रिलेटेड होता है यहाँ पे, लेकिन ये जो होता है कीर्तन ये काफी सारी स्टेट से रिलेटेड होता है। और बुरा कट्टा जो रहेगा ये रहेगा आंध्र प्रदेश स्टेट से रिलेटेड। तो इस तरीके से आपको जो आंसर रहेगा, जो आपके ऑप्शन रहेंगे उनके हिसाब से आपको आंसर टिक करके आना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Katha Kirtan and Gafa are related to which state? तो कथा कीर्तन और गाफा जो होता है ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र जो स्टेट रहेगी वहां के इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म होते हैं कथा कीर्तन और गाफा। तो गाफा जो रहेगा काफी फेमस रहता है महाराष्ट्र स्टेट का डांस फॉर्म। और अभी हमने पीछे भी डिस्कस करा था तमाशा जो है वो भी इंपॉर्टेंट रहता है। तो ये चार पांच डांस फॉर्म्स होते हैं जो कि एग्जाम्स में जरूर पूछे जाते हैं महाराष्ट्र स्टेट से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following is related to Tamil Nadu? तो तमिलनाडु जो स्टेट रहेगी India की, वहां से इनमें से कौन सा डांस फॉर्म होता है जो कि रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पाइनल कोलाटम। पाइनल कोलाटम जो रहेगा ये एक डांस फॉर्म होता है जो कि रिलेटेड होता है तमिलनाडु स्टेट से। और भी काफी सारी स्टेट्स होती है जिनमें इस डांस को परफॉर्म करा जाता है। लेजिम जो होता है हमने पीछे ही डिस्कस करा था, महाराष्ट्र से होता है। लावनी भी महाराष्ट्र से होता है, अभी हमने पीछे ही डिस्कस करा था। तो ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम्स में इस तरीके के क्वेश्चन काफी पूछे जाते हैं। Paika is a dance form of which state? तो पाइका जो होता है ये कौन सी स्टेट का डांस फॉर्म होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा झारखंड। झारखंड जो स्टेट रहेगी वहां का इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म रहेगा पाइका डांस। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों जितने भी टॉपिक्स होते हैं जिनके ऊपर आपको एग्जाम्स में क्वेश्चन मिल सकते हैं उनकी हमने एक सेपरेट प्लेलिस्ट तैयार कर दी है जिसका लिंक आपको ऊपर आई बटन पे क्लिक करके मिल जाएगा, जो कि रहेगी ऑल STATIC GK TOPICS के नाम से। तो आप उसको जरूर देखें, उससे आपको काफी मदद मिलेगी। साथ ही उनका जो लिंक रहेगा वो हमने आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दिया है। तो उन वीडियोस को आप जरूर देखें, बार-बार देखें और उनको रिवाइज करते रहें जिससे कि आपको अच्छी तरीके से तैयार हो जाएं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।